हेलो दोस्तों मैं जी स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल जीत पुरी उपर आज के इस वीडियो में हम देखेंगे पुश्प बिगयान कक्छा साथ कक्छा साथ की बिगयान को अब इस वीडियो में स्वालूशन करने वाले हैं की होगा पेज नमर 68 से 70 तक अगर आपने इससे पहली की वीडियो नहीं देखे तो आप मेरे चैनल पर जाईए आपको प्ले लिस्ट मिल जाईए आप बहाद सारी वीडियो देख सकते हैं तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक चैनल को सस्क्राइब कर होते हैं समानता पुष्प में निम्न भाग होते हैं जैसे बाहदल कि इसका अंसर है यह पुष्प का बाहरी भाग है और चोटी पत्ती की बहांती दिखाई देता है कलिका बस्ता में पुष्प की रक्षा करता है कुछ पुष्पों में संयुक्त बाहदल वा कुछ में अल जी हाँ याद कर लीजिए WhatsApp नमबर क्योंकि आप चाहे आपका math का सवाल हो या physics chemistry वालो जी आपके हर doubt हर question का मिलेगा तुरंद video solution वो भी सीधा आपके WhatsApp पर बस अपने phone में doubtnut का 8400-400 WhatsApp नमबर save कर लीजिए और chat open कीजिए और जो भी आपका doubt है उस सवाल की आपको फोटो खीचन करना है उसे क्रॉक करना है और पांस सेकिंड में आपको मिलेगा वीडियो श्रॉलूशन क्लास सिक्स टू ट्वल्ट आयाइटी जेई नीट और सभी स्टेट बोर्ट के वच्चों के लिए तो देर किस बात की अभी जाईए और 8400-400 पर आपना सवाल WhatsApp कीजिए और अपने स सभी डाउट को आउट कीजिए लिंक डिस्क्रिप्शन में आगे देखेंगे पुश्प के नर्जननांग को निरूपित करता है विभिन पुश्पों में पुश्प की संख्या अलग-अलग होती है पुश्प तन्तू एवं पराक को इस दो भागों से मिलकर बना होता है इ है पुश्प का मादा जननांग है पुश्प को हटाने के बाद इसे पूरी तरह से देख ले सकते हैं इस तरीकेसर का सबसे निचला एवं फूला भाग अंडा साय होता है इसके बाद आंगे क्या है पुश्प का मुख्यकार पजनन ववीज द्वा निर्मार करना है विभि दल पंखुणिया पुणकेसर इस तरीकेसर अभी देखें अगर आप इसका विज्टित अध्याशाथ को अपन पड़ सकते हैं विज्ञान कख्षचे के अध्याशाथ को आंगे देखेंगे अगला कोश्चन है पुश्प के किस भाग में अंडा साय मिलता है पुश्प के आकरशनवा रंगिन भाग होती हैं यहाँ पर दिखेंगे पुश्प का नामां के चित बनाई तो यहाँ पर पुश्प का नामां के चित बनाई यह तना हो गया यह वाले बाहदल हो गए यह अपनी पंखुडी हो गई इसके बाद यह पुणकेशर हो गया और यह यहाँ से इस तरीकेशा हो गया ठीक है ना तो यह पन बना लेंगे ऐसा और आप इससे अच्छा बन जाता है तो आप इससे अच्छा बना लेंगे इसके बाद पुष्प का मुख्र कार क्या है पुष्प का मुख्र कार पजनन द्वारा बीज का निर्मार करना है आपने बिल्कुल नाम बाहदलों की शंख्या पंखुणियों का वह उनकी संख्या पंखुणी जुड़ी हैं या सुतंथ हैं पूंकिश्रों की संख्या तो एस सब अपन को लिखना है जैसे गुड़हल गुलाब पीली कनेर मोंगरा एंड गैदा तो इस सभी अपन इसको देखका लिख लेंग पूंकिश्रों की संख्या अलग अलग होती है इस तरीके सर सबसे निचलावा फूला भाग अंडासय होता है ऐसा होता है जिसको अपन ओवरी बोलते हैं इंगलिस में इसकी बात पूष्प का मुख्रकार प्रजनन द्वारा बीच का निर्माण होता है ठीक है ऐसी ही अपन आगे चलेंगे तो किसी पूष्प का सुंदर चित बना का उसके विविन भागू का बढ़नान करें तो आपको यहां पर भी पूष्प का चित बनाना है तो जैसे यहां पर पूष्प का चित दिया गया जैसे बढ़ती काग प्रंखुडिया बाहदल यह अपन तना भी लि आगे जैसे चलते हैं अपन क्या सभी पुष्प की गंद समान होती है नहीं सभी पुष्प की गंद समान नहीं होती है सभी पुष्प की गंद अलग-अलग होती है यह भी अपनने देखा था तो दिखे इस वीडियो में अपनने पेज नंबर 70 तक कंप्लीट कर लिया है अग अगली वीडियो में तब तक के लिए धन्य बाद